Welcome incident, आज के इस lecture में कुछ नया नहीं करेंगे, पिछले lecture का जो question था, बहुत लोगों ने email किया, मुझे बनाया, सही सही, लेकिन बहुत लोगों को problem था, तो मैं इस question को फिर से आप लोगों के सामने बनाऊंगा, और कहां कहां पे incident को problem हो रहा है, उस चीज़ को point out करके, elaborate करके आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है, पिले question को फिर से देखते हैं एक बार, a timber beam of 3 meter span, span जो है, इस beam का, वो कैसा है, 3 meter, carries a ideal of 5 kN per meter, इस पर ideal लग रहा है, throughout the length 5 kN per meter का, and a point load of 1 kN at the center, ठीक है, ये question बड़ा simple था, मतलब mid point पे एक point load लग रहा है, 1 kN का, उसके बाद, if the permissible stress to be 100 N per mm2, यानि maximum stress जो develop कर सकता है, वो 100 N per mm2, या तो upper most fiber, या फिर lower most fiber, ठीक है, find the section taking depth as twice the width, यानि कि depth जो लेना है, वो twice लेना है width के, इस question को कैसे बनाएंगे, सबसे पहले तो हम लोग को ये पता होना चाहिए, critical section कौन सा होगा, कहां पे bending moment सबसे maximum होने जा रहा है, उ section को find out करना है, इसे कल एक question जो हम लोग किये थे, उसमें ये point load बीच में नहीं लगके, कहीं left side लग रहा था, उसमें critical section find out करना थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन यहाँ पे चुकिए, दो standard case का summarization है, इसको ऐसे भी समझ सकते हैं हम लोग, एक UDL वाला case है, plus of point load, UDL का rate of loading 5 kN per meter और इसका 1 kN, तो इसका भी formula पता है, maximum bending moment का, इसका ही formula पता है, और दोनों का critical section एक ही point पर होगा, इसका भी critical section, mid point पे parabolic, WL square by 8, और इसका भी critical section होगा, यानि कि दोनों का critical section जब एक ही point पे हो, तो simple standard formula को अगर जोड़ दे, तो maximum bending moment पता चल जाएगा, M निकालने के लिए और कुछ करना ही नहीं था, simply इस दोनों को जोड़ देना था, WL square by 8, plus of WL by 4, ठीक है, लेकिन ये situation आप तभी करेंगे, जब दोनों critical section, इस तरह से हम लोग तोड़े हैं, दो अलग-अलग summarize करके यहाँ पे आया है, तो दोनों का critical section अगर एक ही हो तब, अगर ये point load इधर लगता, तो इसका critical section कहीं और होता, और इसका critical section अगर mid पे होता, तब हम लोग add नहीं कर सकते, तब हम लोग को through process, long process जैसे जाते हैं, हाँ वैसे ही करना पड़ेगा, पहला तरीका ये, कुछ reaction निकालने का ज़रत ही नहीं, इस तरह से M निकल जाएगा, आपको exam में ये चीज़ देखना चाहिए, कि कहाँ बे है, इस तरह के, आप जितना ज्यादा practice करेंगे, ये सब चीज उतना ज्यादा clear होते जाएगा, ठीके, बहुत सारे resident का ये भी problem था कि कर रहे थे सारा calculation वगेरा में mistakes आ रहा था, steps बहुत सही जा रहा था, इन calculation गलती आ रहा था, तो ये सब problem तभी arise होता है, जब आप practice नहीं करते हैं, तो practice ज्यादा करिए, ज्यादा ज्यादा question को attempt करिए, तो आपका जो calculation वाला error है, जो calculator पर error आता है, वो नहीं होगा, ठीक करना था, RA और RB, critical section आपको मालीजे, ये meet पर नहीं हो कि धर उधर होता, तो CR4 जहां पर sign change करेंगा, वहां पर bending moment maximum होगा, वही point critical section, ठीक है, तो उस process से हम लोग जाके देखते हैं कि critical section कहां पर हो रहा है, वैसे symmetrical section है, तो आप हो देखके भी पता लगना चाहिए, ऐसा incident, ठी direction निकालना पड़ेगा, RA कितना होगा, RB कितना हो, ये point A है, ये point B है, ये point C है, तो RA, RB निकालने के लिए, चुकि ये symmetrical section है, तो total load आधा इसमें बढ़ जाएगा, आधा इसमें बढ़ जाएगा, योडियल throughout the section लग रहा है, आधा आधा उसका योडियल का, और point load भी बीच मे लग रहा है, तो point load का 1 kN 0.5 इसमें distribute होगा, 0.5 इसमें distribute होगा, यानि total load का simply आधा आधा अगर कर दे, तो RA और RB निकाल जाएगा, total load, 1 meter पे 5 kN, तो 3 meter पे 15, plus 1 kN का point load, 15, 16, तो 8 kN ये हो गया, और 8 kN ये हो गया, ठीक है, reaction निकालने में भी लोग, इस process को नहीं अपना के taking moment about A, उस तरह से गये हैं, तो वो सब जितना भी problems हा रहा है, ये दरसाता है, क्या practice number of question का कम कर रहे हैं, नहीं तो ये देखते ही bending moment अगर chapter पर command रहता, तो देखते ही आप reaction फट से निकाल देते, या direct moment भी निकाल देते, ठीक है, अगर मानलीज आपको long process से गये होंगे, तो उसमें भी बहुत कोई गलत किये हैं, वो गलती कहां पर है, उसको पकड़िये, मानलीज ये reaction ऐसे नहीं निकालते हैं, आपके तरीके से निकालते हैं, long process से निकालते हैं, taking moment about A, ठीक है, UDL के वज़े से act करेगा clockwise, point load के वज़े से act करेगा clockwise, RB के वज़े से act करेगा anti-clockwise, सबका algebraic sum अगर ये body equilibrium में हैं, तो summation of moment at about A equals to 0 होना चाहिए, UDL के वज़े से पहले, 5 into distance 3, act करेगा 3 by 2, यानी 1.5, ये clockwise है तो positive, plus of 1 into A perpendicular distance, 1 into 1.5, minus of RB minus Q, क्योंकि इस point panically upward force, anti-clockwise direction travel करेगा, RB into A distance 3 equals to 0, अगर आप इसको solve करे, RB को उधर ले जाए, और solve करके तो RB का value आएगा, 8 kilo newton, RA कितना आजाएंगा, total load में से RB को घटा दें, total load, 5 into 3, 15, plus 1 kilo newton, minus RB, यानी 16 minus R equals to 8 kilo, RA और RB, ऐसे भी कितना पता चला, शुरू में भी निकला था, 8 kilo newton, और 8 kilo newton, ये दोनों पहले reaction निकालने भी किसी को problem नहीं होना चाहिए, ये बहुत ही basic चीज है, अब आते हैं, CR4 SFD अगर इसका बनाना पड़े, तो SFD क्या आपके ऐसे बनेगा, ठीक है, CR4 left to right अगर चल रहें, सबसे पहले कौन सा point आएगा, RA, उपर कितरफ, कितना, 8 kilo newton का, अब जैसे, आगे जैसे बढ़ते जाएंगे, UDL का value क्या है, CR4 का intensity को हर एक point पर धीरे-धीरे क्या करते जाएगा, कम करते जाएगा, ठीक है, तो CR4 जहां पर point load लगता है, वहां पर दो point लेना पड़ता है, just before the point load और just after the point load, just before the point load C, अगर CR4 हम लोग calculate करे, तो सिर्फ और सिर्फ UDL और RA का summarization होगा, algebraic sum होगा, point load consider नहीं होगा, एकनि इस point के थोड़ा सा बात जाएगे, तो 1 kiloton का भी consideration करना पड़ेगा, point load, तो CR4 just before C, आरे उपर गये थे, और ये UDL का सिर्फ value क्या होगा, घटेगा, इस point load को भी मन देखे, इस side का मन देखे, just before C, यानि UDL का value क्या होगा, घटेगा, UDL का value इस point इतने दूरी में कितना होगा, 5 into 1.5, यानि कि 7.5 घट जाएगा, बचेगा कितना, C point से just पहले, 0.5 बचेगा, 7.5 घट गया, A ट उपर गये थे, 7.5 नीचे आ गये, धीरे हर एक point पे घट आए, थोड़ा थोड़ा, ठीक है, UDL यही करता है, कि CR force का intensity को हर एक point पे थोड़ा घटाता है, अब point लोड क्या करता है, sudden drawdown करता है, जैसे कि, जैसे ही point load C पे ही थोड़ा सागे बढ़े, तो क्या करेगा, sudden point load 1 किलोटन का जो है applied हो रहा है, वो downward direction में 0.5 बचा था, एक किलोटन applied हो रहा है, तो नीचे कितना आ जाएंगे, 0.5, क्योंकि 0.5 को पहले overcome करेगा, उसके बाद बचा उसके पास 0.5, तो negative में यह CR force यहां पे आ जाएगा, point load की just bar, अब आते हैं, आगे जैसे जैसे बढ़े, यह point load तो consider हो गया, धर का सारा consider हो गया force, अब आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे, इस point से, B से just पहले, इतना दूर का UDL और नीचे घटाएगा due to gravity, तो इतना दूर का UDL का value 5 into 1.5, यानि की 7.5 और, 7.5 UDL के बज़े से, और पहले से कितना नीचे आ गया थे, 0.5, तो total कितना नीचे आ गया, 8 kilonewton, अब जैसे ही point load को भी consider किये, shear force at point B, अब ये RB उपर ढखेल रहा, तो कितना intensity से 8 kilonewton का, 8 नीचे भी गया थे, और RB उपर फिर से इसको ढखेल के कितने पहले लेते हैं, 0 पे, तो ये positive और ये negative, तो shear force अपना sign कहां पे change किया, point C पे, exactly point C पे, इसमें कोई doubt ही नहीं, इसमें कोई दोमत ही नहीं है, जहां पे point load C है, वहीं पे shear force अपना sign change कर रहा है, बहुत लोग क्या किये हैं, कि expression बना है, x दूरी पे माना कि sign change कर रहा है इस तरह से, तो x का value अगर वैसे, जहां पे confusion नहीं है, जहां पे exact shear force SFD के diagram सहीं पता चल रहा है, वहां पे equation बनाने का ज़रुरत ही नहीं है, equation तब बनाते जब completely ideal लगते रहता, कहीं point load नहीं लगता, तब जाके आपको confusion होता है, कि इस point पे यह दिखतो रहा है, diagram में change कर रहा है, केकि वह कौन सा value है, आपको नहीं पता रहता diagram से, तब आप expression के through जाते, और ra minus w into x plus जो भी है, उसका algebraic सम करके equals to 0, x का value निकालते, अगर आप इस expression को say x का value निकालेंगे, CR force 0 करके, तो x का value आपको 1.4 आएगा, जो कि गलत है, क्यों, क्योंकि x का value अगर 1.4 consider करते हैं, इस point load का तो consideration हुआ ही नहीं, यह point load कहाँ पे आपको जाके मिल रहा है, 1.5 पे, तो 1.5 पे आपको जाना पड़ेगा, तब ही CR force वहाँ पे क्या कर रहा है, sign change कर रहा है, ठीक है, जिस point पे, c पे point load लग रहा है, वहाँ पे CR force का बहुत सारा values है, बहुत सारा, इस point पे भी है, इस point बहुत सारा values है, इसलिए इस तरह के expression को, आप equation के through, solve ना करके, direct आप diagram से justify कर सकते हैं, देखके, कि CR force अपना sign कहाँ change कर रहा है, यह visible है, कि 1.5 पे ही इसमें कोई doubt नहीं है, 1.5 पे ही sign क्या कर रहा है, change कर रहा है, ठीक है, अब आगे आते हैं, इसमें बहुत लोगों का गलती था, कि 1.4 आया था, 1.4 आएगा ही ने, 1.4 कही ने कहीं पे रहा जाएगा, और इस point पे, इस 1 किलोटन का consideration नहीं हो पाएगा, ठीक है, अब आते है और आप expression जो लिख रहा है थे equation में, उसमें 1 किलोटन भी लिखे होंगे, आप लोग revise कर के देखिए, जिन्नों ने भी ये गलती किया है उसके लिए, ठीक है, जिन्नों ने नहीं किया है, उसके लिए, यहाँ पे ये diagram को समझिए, आगे पढ़िए, उसके बाद आते हैं, य bending moment at C, इस point bending moment का value, किस-किस force के बाद बेंडिंग मोमेंट होगा, एक RA और एक UDL, इसका effect इसी point पे तो होगा नहीं, क्योंकि force तो है, लेकिन distance इसी load का, इसी point के about distance 0 है, तो इसका effect bending moment पे नहीं होगा, अब bending moment जब निकालते हैं, तो पताया था, sagging, sign convention जो यूज़ करते हैं, sagging bending moment positive, और hogging bending moment negative, तो यह जो load है, इस point पे कैसा bending moment create करेगा, उपर ढखके लेगा बीम को, यानि sagging, और UDL जो है, इस beam को नीचे ढखके लेगा, यानि hogging, पहले RA के वज़ो से, 8 into, यह distance कितना है, 1.5, यह positive, क्योंकि sagging create कर रहा, minus, UDL, UDL का load, यानि 5 into, यह distance 1.5, और act कहा करेगा, 1.5 divided by 2, minus इसले लगाएं, क्योंकि UDL जो है, इस beam को hogging nature में तोड़ेगा, तो इसको आप लोग अगर solve करेंगे, तो M का जो value आया है, वो आया, 6.375, 6.375 kilonewton meter, 6.375 into 10 to the power 6 newton mm में आ जाएगा, ठीक है, newton mm में, अब इस M को, आप लोग, जैसे M by I equals to stress by Y, क्या निकालना था, dimension D निकालना था, B निकालना था, तो बस put करिए M का value, 6.375 into 10 to the power 6, I के जगा, BDQ by 12, B, D के जगा, 2B रख सकते हैं, क्या, cube divided by 12, 12 बूपर चला गया, उसका बाद stress का value, maximum stress 100 है, Y का value, 2, D by 2, D का value, 2B divided by 2, यह 2, 2 कर जागा, simply B लिख सकते हैं, यह फिर आप ऐसे लिखे, 2B divided by 2, D divided by 2, यह हो, यह 2 कर जागा, अब इसे B cancel करिए, 6.375 into 10 to the power 6 into 12, 12 है गया, 8 into 100 equals to B का cube, तो B equals to, ना to the power 1 by 3, तो B का value आप लोग कैलकुलेट करेंगा इसको, तो B का value जो आता है, वो कितना आता है, 45.73 mm, और D का जो value है, 2B के बराबर है, तो 2 into 45.73, यह value आएगा, 91.45, 91.45 mm, इसको round figure में 45 है, तो 50 ले सकते हैं, इसको 100 ले सकते हैं, round figure में करके इस तरह से, ठीक है, तो आप लोग का steps, बहुत कोई का, steps सही था, और यह final answer गलत आ रहा था, तो यह calculator जब आप use नहीं करेंगे, बस रखे रहेंगे calculator को, तो यह calculation वाला mistake आएगा, error आएगा, ठीक है, examination में यही होता है, जिससे आपका एक दो marks कटता है, final steps सही की हैं, लेकिन answer नहीं आया है, तो marks कटेगा वहाँ पर, ठीक है, इसमें कोई doubt नहीं है, इसलिए practice जितना ज़्यादा करिएगा, calculator पर आपका speed बढ़ेगा, accuracy बढ़ेगा, human error जो होता है, उसका chances घटेगा, अब आते है next assignment पर, जो आप लोगों को दिया था, एक T section है, जो कि simply supported है, इसका span है 5 meter, और यह UDL का value प 150 MPa, 100 MPa को ही Newton per mm square, unit दोनों same ही है, Megapascal, आप convert करेंगे Newton और mm में, तो finally वो same रह जाता है, ठीक है, दोनों एक ही unit, उसके बाद अब आते हैं, इसका cross section दिया हो था, flange का width 125, flange का depth 12.5 mm, wave का depth 187.5, और wave का width 8 mm, ठीक है, इस तरह का section यह unsymmetrical section है, और इसमें आप neutral axis का position directly नहीं पता है, जैसे eye section में direct पता था, कि mid point पे होगा, rectangular section में direct point पता था, neutral axis का d by 2 पे होगा, लेकिन यहां पे आपको नहीं पता है, इस direction का neutral axis, तो आपको यानि कि y bar निकालना पड़ेगा, वही neutral axis होगा, यह y bar निकालना पड़ेगा, ठीक है, चुकि x x axis के about ही bend तो इसलिए आपको y bar का जोरत है, तो y bar कैसे निकलेगा, y bar इसको अगर section 1 माने, इसको section 2 माने, तो हम लोग a1 y1 plus a2 y2 divided by a1 plus a2, ऐसे करके a1 यानि 125 into 12.5 y1, इसका cg, इसका cg कितना हो जाए गबाँ, पहले हम लोग अलग अलग लिखी लेते है, a1 equals to 125 into 12.5, y1 equals to 187.5 plus 12.5 का आधा, 187.5 plus of 12.5 का आधा, यह हो गया, a2 है, 187.5 into 8, 187.5 into 8, y2 है, 187.5 का आधा, 187.5 divided by 2, इसका आप लोग calculate करेंगे, तो a1 का जो value आता है, आप लोग भी calculate करें, y1 का value आता है, 193.75, a2 का value आता है, और y2 का value आता है, 93.5, आप लोग भी अपने से calculate करेंगे, चेक करेंगे, 7.5, सब यह mm square, यह mm, यह mm, यह mm square, इस सब value को यहाँ पर put करें, जिसे a1 निकल चुका है, तो directly a1 का value put करिए, 1562.5, y1, 193.75, plus of 1500 into 93.75, divided by 1562.5 plus 1500, तो आपको जो y bar value आएगा, वो किदना आता है, 144.77, 144.77 mm, कहां से, इस bottom reference point से, जो whole section का CG है, वो 144.77, ठीक है, यह चीज है, यह आगे आपका, अब हम लोग को y bar, याण neutral axis का position पता चल गया, अब देखे, हम लोग को निकालना क्या है, कि यह maximum कितना UDL ले सकता है, इस stress को generate कराने के लिए, यानि कि extreme permissible stress का value दिया हुआ है, इस stress पे कब पहुँचेगा, UDL कितना होना चाहिए, ठीक है, उस UDL का value टिकालना है, ठीक है, तो UDL का जो value है, कही न कहीं किस में छुपा हुआ है, simply supported beam है, entire length में UDL लग रहा है, तो M में छुपा हुआ है, WL square by 8, ठीक है, तो moment का equation M by I equals to stress by Y, इस पे put करेंगे, तो आपको W का value पता चल जाएगा, I कैसे निकलेगा, T-section का moment of inertia, moment of inertia वाले chapter में, जाएगे, आप लोग वहाँ पे देखे, T-section का moment of inertia कैसे निकलेगा, stress का value 150, Y का value, अब Y का value थोड़ा सा नया है, अब Y का value हम किसको बोलते हैं, कि देखे, neutral axis से इस fiber का दूरी या फिर इस fiber का दूरी, दोनों में से जो maximum होगा, अगर compressive stress पूछा जाता, तो यहाँ से यह distance बोलते हैं, ठीक है, 200-144.77, लेकिन tensile bending stress अगर पूछा जाए, तो neutral axis से यह वाला दूरी 144.77, लेकिन question में ऐसा कहीं नहीं लिखा है, कि tensile या compressive, बस maximum stress लिखा है, तो maximum stress जाहिर सा बात है, यह value कम है, तो यह नहीं होगा, यह value, यानि tensile bending stress जो होगा, वो maximum bending stress में अब दो टाइप है, compressive bending stress या tensile bending stress, बस पूछा जा रहा है कि maximum bending stress कितना है, 150, तो maximum bending stress कहां पे होगा, नीचे वाले fiber पे, यानि tensile bending stress ही maximum bending stress होगा, तो y का value, चुकि y directly proportional होगा, stress directly proportional होगा, किसके? y के, y जितना जादा stress उतना जादा, तो maximum stress अगर यह है, तो y का value भी maximum होना चाहिए, यानि कि neutral axis से bottom most fiber का जो दूरी है, 144.77, वही value किसका हो जाएगा? y का हो जाएगा, सब value put करिए, और आपको w का value, udl का value कहीने कहीं निकल जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पे moment of inertia निकालने बहुत कोई को दिक्कत हो है, गलती किया है, उसको पहले देखते हैं, revise करते हैं तरह से moment of inertia वाला चेप्टर, देखें, whole section का जो cg है, and neutral axis, whole section का कहां पे लाई करा है, y बाद जो निकाले, 144.77, ठीक है, और individual section 1 का, इसको section अगर 1 माने, इसका y1 हम लोग निकाल ला था, कितना, 193.75, यह section अगर 2 है, इसका y2 कितना है, 93.75, अब आते हैं, moment of inertia about xx axis, xx axis, तो ixx equals to ixx1 plus ixx2, यहाँ पे समझे, ixx1 का मतलब क्या है, इस section का moment of inertia, इस axis के about, red वाला जो axis है, इसके about, और ixx2 का मतलब क्या है, इस section का moment of inertia, इसी red axis के about, दोनों का जोड, यहनि whole section का moment of inertia, इस red axis के about, वही आ जाएगा, whole section का CG कौन सा है, xxx axis, उसी के about moment of inertia चाहिए, ठीक है, तो जो हम लोगो formula पता होता है, bdq by 12 rectangular section का, इस individual section का moment of inertia, इस वाले axis, इसके खुद के CG के about पता होता है, ना कि किसी और CG के about, bdq by 12 जो पता होता है, इस section का moment of inertia इसके खुद के CG के about, जैसे इसमें भी bdq by 12 करेंगे, तो moment of inertia किसके about निकलेगा, इस axis के about, लेकिन इस section का moment of inertia इसके about चाहिए, और इस section का भी moment of inertia इसके about चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, parallel axis थर्म लगाते हैं चोकि ये axis, इसका खुद का CG वाला axis x direction में और whole section का CG x direction में दोनों दूसरे से parallel है और कुछ distance पे है तो parallel axis थर्म लगेगा, अब parallel axis थर्म क्या बोलता है इसका खुद का CG के about axis direction में इसके खुद के CG के about moment of inertia plus of ay square अब y क्या है, दोनों axis के बीच का distance इसको y बोलते हैं, y का नोटिफिक जो ये है टर्म है, अलग-अलग जगहों पे y का अलग-अलग meaning है यहाँ पे y का क्या meaning है, दोनों axis के बीच का distance अब आते हैं, इस section पर भी focus रही है, section 1 पर ठीक है, क्योंकि आई access 1 निकाल रहा है इसके CG के about axis direction में इस CG है moment of inertia से क्या हो जागा है, bdq by 12, 125 into d, 12.5 का cube divided by 12 plus of area, इसका area 125 into 12.5 दोनों axis के बीच का दूरी दोनों axis के बीच का दूरी कैसे पता चलेगा यहाँ से यह distance पता है 193.75 यहाँ से यह distance में से अगर यह distance यह distance केतना है, 144.77 इसको घटा देंगे, तो यह वाला distance पता चलेगा, समझे यह distance में से यह distance को घटा दिये, यह वाला distance पता चला, तो आई चीज़ कर रहे हैं, वो इसी को आई बोल रहे हैं, 193.75-144.77, ठीक है, अब इसको solve आप लोग करेंगे, तो Ixx1 जो आता है, वो आता है, 3768845.67 mm4, ठीक है, यह होगे, Ixx1, अब Ixx2, इस section का moment of inertia पहले, उसके CG के about, यानि क्या हो जाएगा, BD, इसका B कितना है, 8, D कितना है, D, 187.5 cube divided by 12, plus of area, इसका area, 8 into 187.5 into दोनों के CG का बीच के gap, यह gap कैसे आएगा, यह distance 144.77, यहां से यह distance 93.75, तो 144.77 minus 93.75 करेंगे, तो यह distance पता चलेगा, यानि 144.77 minus 93.75, इसका square करेंगे, तो यह जो value आता है, Ixx2 वो value आएगा, इसको आप लोग कल्कुलेट करके देखें कितना आता है, तो इसको कल्कुलेट करके जो Ixx2 का value आता है, वो इतना आता है, ठीकें? अब Ixx जो होगा, वो Ixx1 plus Ixx2, इस दोनो value को, इस value को आप लोग add करें आपस में, तो यह value कितना आता है, दोनो add करके, 120, 67, 93, 7.5 mm4, यह इतना value आता है, I का value पता चल गया, अब जैसे कि यह simply supported beam था, जैसे कि figure 3 dimension view में हम लोग ने देखा था, simply supported beam है, entire length पर क्या लग रहा है, यूडियल लग रहा है, तो जाईज सा बात है, M का जो value होगा, वो W L square by 8, ठीक है? अब आते हैं, M by I equals to stress by Y, इस पे बस put करना था, और W का value पता चल जाएगा, तो M के जगह पे W into, बहुत span दिया हुआ है, जैसे कि 5 meter, बहुत लोगों ने क्या किया है, वो 5 meter direct put कर दिया यहां पे, 5 का square divided by 8 है, यहीं पे गलती कर दिया है, बहुत लोगों ने, क्यों गलती कि है, क्योंकि सब जगह unit क्या ले रहे है, M, में ले रहे है, तो यहां पे भी इस unit को भी किस में convert करना था, यह meter में है, तो इसको भी 5000 लेके M, में convert करना था पहले, क्या square divided by 8, अब M का value सही आ गया, अब I का value जो निकला है 120, 67, 93, 7, यह I का value थोड़ा जादा आता है, आप लो बस process करते जाएगा, यह value आया, उसके बाद stress का value 150 MPa था, MPa यानि newton पर mm square ही होता है, तो यानि mm में unit है भी भी और जो answer निकलेगा, W का वो भी newton में निकलेगा, क्योंकि यह newton पर mm square है, उसके बाद Y का value, Y का value देखिए, extreme, neutral axis से extreme fiber, neutral axis से अगर इसका दूरी आप देखे, तो 200-144.77, यह कम value आता है, किसके बनिस्पत, इस value के बनिस्पत, यानि यह वाला जो value है, neutral axis extreme fiber का tension side में, वो जादा है, तो उस जादा वाला value को ही यहापे put करेंगे, यानि कि direct 144.77, लेकिन अगर mention कर देता, कि नहीं, bending, compressive stress में stress का value उतना दिया हुआ है, तब हम लोगों य value लेना पड़ता, देकिन ऐसा कुछ mention नहीं किया है, तो जो extreme distance हो, neutral axis से, उस distance को हम लोग put करें, यहापे आप लोग W के इसको calculate करिए, तो W का जो value आता है, वो value आता है, 4 Newton पर mm, यह सही answer है, 4.something आएगा, बहुत कोई का यह answer नहीं आया है, कुछ अलग आया है, क्योंग आया हुआ है, पहले के examination में, और भी book का कोई question हो, तो उसको solve करें, thank you.